देखते हैं इस पूरे वीडियो को। ये हॉनर का प्ले टू, इस फ़ोन का चेंज करने वाला हूँ मैं फ़ोल्डर, और इस फ़ोल्डर को चेंज करना सीखेंगे और हॉनर के ऐसे कई सारे फ़ोनों को खोलना, बंद करना, उनके बारे में जानना, पूरी चीज़ें सीखेंगे। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को देखने के साथ साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। जैसे कि आप सभी लोग देख रहे हैं कि मैं इस फ़ोन को खोल रहा हूँ, इस फ़ोन को पूरा खोलना, खोल के पैक करना, टच को चेक करना और साथ साथ में इसका जो फोल्डर है उसको चेंज करना। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसका जो सामने वाला पूरा स्क्रीन है ये टूटा हुआ है और ये फ़ोन ओपन होगा पीछे तरफ से। इसका सबसे पहले बैक रिमूव करना पड़ेगा, सेम ट्रे को भी रिमूव करना पड़ेगा और उसके बाद इसमें पूरी प्रोसेस करनी पड़ेगी। तो स्टेप बाय स्टेप आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, जिससे आप लोग अच्छे तरीके से सारी चीज़ें सीख पाएंगे और सब कुछ जान पाएंगे और आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप लोग मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग देख रहे होंगे मेरे आजकल वीडियोस के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के साइड में सब्सक्राइब वाले बटन के बगल में एक ज्वाइन का बटन आ चुका है, तो आप लोग उसके ज़रिए चैनल को ज्वाइन करके आप लोग कुछ सपोर्ट कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल का, shop news ideas का, और या कुछ आप लोग मेरे पर्सनल जुड़ना चाहते हैं, मेरे सपोर्ट लेना चाहते हैं खुद भी, तो उसके लिए भी उसमें ऑप्शन है ज्वाइन बटन में ही, तो आप लोग उससे भी क्लिक करके उस पर ज्वाइन होकर कुछ डोनेशन वगैरह करके आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, कोई बात नहीं। चलिए आप लोग देख रहे हैं कि मैं फ़ोन को ओपन कर रहा हूँ और इसके ओपन करने के लिए खोलने पड़ते हैं मोबाइल के कुछ स्क्रू। दो स्क्रू तो लगे होते हैं इस फ़ोन में आईफोन के जैसे, जो कुछ नीचे तरफ होते हैं, उसे निकालने पड़ते हैं। उसके साथ में आप लोग देख रहे हैं जब पीछे वाला फ्रेम खोलते हैं उसके साथ में फिंगरप्रिंट वाला सेंसर भी रिमूव करना होता है और नीचे वाले जो बोर्ड होते हैं मिनी बोर्ड, उसके लिए कनेक्टर लगा हुआ होता है, उसे भी रिमूव करना पड़ता है और डिस्प्ले का कनेक्टर अलग से होता है जो पीछे तरफ से निकल रहा है, आप लोग देख सकते हो, उसे भी रिमूव करना होगा। ये सब काफ़ी आप I think कि आप लोगों को काफ़ी इजी लगने लगा होगा, आप लोग काम भी करते होगे तो काफ़ी अच्छा लगता होगा। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग कहाँ तक सीख पाए हो। वैसे कई सारे लोग इस टाइम पे मुझे कमेंट करके बताते हैं कि सर आपके वीडियोस को देख देख के मैं फ़ोन रिपेयर करने लगा हूँ और अब हम लोगों को काफ़ी अच्छा लगता है।
तो मैं कहना चाहूँगा कि मुझे आप लोगों के ऐसे कमेंट्स पढ़ने पे काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी खुश होता हूँ कि मेरे वीडियो से आप लोग काफ़ी अच्छा काम सीख रहे हैं और आप लोगों की बिजनेस ग्रो हो रहे हैं। तो ऐसे ही आप लोग को काम सीखना है और वीडियोस को देखना है और वीडियोस को शेयर भी करना है, लोगों तक पहुंचाना है। जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं कि आप लोग जो भी काम सीख सकते हैं वो अपने कंसंट्रेशन और जितना आप लोग मतलब कि अपना फोकस रखेंगे और ध्यानपूर्वक देखेंगे वीडियोस को और फिर सीखेंगे तो ही आप लोग सीख पाएंगे। अगर ऐसा होगा कि जैसे कि मैंने एक वीडियो पे बताया ही था कि आप लोग को मैं बता बता के एक एक चीज़ तो बताना उतना संभव नहीं है। आप लोग सारे काम फिर देख के सीख सकते हो, चाहे आप किसी इंस्टीट्यूट पे सीखोगे या कोई शॉपकीपर सिखाएगा या आप मेरे वीडियोस के जरिए देखोगे। तो इसके लिए आप लोग वीडियोस को स्किप वगैरह मत किया कीजिए, ना ही फास्ट फॉरवर्ड किया कीजिए। एक एक स्टेप को ध्यान से देखा कीजिए कि कैसे मैं सेपरेटर मशीन में मोबाइल को गर्म करता हूँ। वैसे मैंने जैसे आप लोगों को बताया था डिस्प्ले के नीचे अगर कोई ख़ास सेंसर वगैरह ना हो और डिस्प्ले का फोल्डर ही आप लोगों को चेंज करना है तो आप लोग इजीली चेंज कर सकते हो, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं फिर भी एक्चुअल में आप लोगों को सिखाने के लिए सावधानी, जैसे कि इस फ़ोन पे ग्लास लगा हुआ होता है, बट भले ही मुझे इसका फोल्डर चेंज करना है फिर भी मैं इसमें लेमिनेशन रोल लगा देता हूँ। इसका रीज़न ये है कि वैसे मैं ग्लू वगैरह छुड़ाने के लिए मैं थोड़ा सा साइड से एसीटोन का यूज़ करता हूँ, तो वो ग्लू डिस्प्ले के ज़रिए थोड़ा सा बोर्ड वगैरह में ना जाए और थोड़ा सा फ्रेम वगैरह भी कभी कभी ख़राब हो जाता है, थोड़ा सा हार्ड ग्लू होता है, प्लास्टिक वगैरह गल जाती के टूट जाती है। इसके लिए मैं लेमिनेशन का रोल यूज़ करता हूँ। आप लोग जैसे कि जानते हैं, एक मैं सेविंग वाली ब्लेड यूज़ करता हूँ। आप लोग भी अगर सेविंग वाली ब्लेड के ज़रिए फ़ोन को रिपेयर और ओपन करना सीखना चाहते हैं या करना चाहते हैं, इसके लिए आप लोगों को करना कुछ नहीं है, बस दो चार फ़ोनों में करनी है धीरे धीरे प्रैक्टिस। सबसे पहले उन फ़ोनों में प्रैक्टिस कीजिए जिनका डिस्प्ले भी ख़राब हो और टच भी ख़राब हो, मतलब कि ऐसा ना हो कि सिर्फ एक ही चीज़ ख़राब है, जैसे कि आप लोगों को डिस्प्ले सही है और टच चेंज करना है तो पता चला आप लोग ऐसा ना हो कि डिस्प्ले वगैरह का पत्ता वत्ता काट दो। या सैमसंग वगैरह के फ़ोनों में ऐसा होता है कि नीचे तरफ सेंसर लगे होते हैं, बैक और ऑप्शन वाले होम की वगैरह होती हैं, कई सारे फ़ोनों में फिंगरप्रिंट सेंसर्स वगैरह भी होते हैं, होम की वगैरह भी होती है, तो सब कटना नहीं चाहिए। इस चीज़ का बड़ी सावधानी से ध्यान देना है। इसी के लिए मैं कुछ कहावतें भी शुरू शुरू में बता देता हूँ कि सावधानी बोलते हैं ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी, तो ये बिल्कुल पूरा नज़र का खेल है mobile repairing का। आपकी एक लापरवाही और एक गलती, छोटी सी गलती की वजह से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। आप लोग देख सकते हो और आप लोगों को मैं एक चीज़ भी दिखाऊंगा, इस फ़ोन का जो फोल्डर है वो मैंने फ्रेम से निकाला है और ये देख सकते हैं बिल्कुल सही तरीके से निकला हुआ है, लेकिन मैं इसका पूरा का पूरा फोल्डर चेंज करने वाला हूँ। लेकिन आप लोगों को मेरा मकसद है निकाल के दिखाना और सिखाना। इसकी जैसे मैंने फ्रेम से सही सलामत फोल्डर को निकाला है तो आप लोग थोड़ा सा देख के सीख पाओगे एक सावधानी के साथ काम कैसे करें। क्योंकि आप लोगों को मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, मोबाइल के काम में सावधानी ही सब कुछ है। आप लोग समझ लो कि एक आप मोबाइल के पूरे के पूरे डॉक्टर ही हो, डॉक्टर इंजीनियर हो, मतलब कि डॉक्टर इंजीनियर का मतलब कि बड़े पेशेंस के साथ काम होता है और बड़ा पेसफुल काम भी होता है। ये नहीं कि एकदम घबरा के भड़बड़ा के एकदम इरिटेट हो गए काम कर दिए कुछ भी और कुछ का कुछ हो गया, गड़बड़ हो गया, बहसबाजी हो गई और कभी कभी फिर उस वजह से कस्टमर लोग फ़ोन नहीं बनवाते आप लोगों से दोबारा। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, जब भी मैं मार्केट से कोई भी फोल्डर लाता हूँ तो सबसे पहले उसको चेक करता हूँ। उसको चेक करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ वही फ़ोन जिस फ़ोन पे मैं डिस्प्ले लगाने वाला हूँ। और इसको चेक करने के तो तीन तरीके होते हैं। एक तो सबसे पहले आप लोग डिस्प्ले को ध्यान से चेक कर लिए, इसमें किसी तरह की कोई लाइनिंग वगैरह तो नहीं है। लाइनिंग के साथ साथ आप देख लो कहीं भी डिस्प्ले में कोई दाग है, डिस्प्ले टूटा फूटा तो नहीं है। साथ साथ आप लोग टच वगैरह भी चेक कर सकते हो। कस्टमर से टच चेक करने के लिए आप लोग उससे पासवर्ड पूछ सकते हो। अगर अगर इत्तेफाक से पासवर्ड ही आपके पास नहीं तो आप लोग इमरजेंसी कॉलिंग में करके और पासवर्ड वगैरह में पूरे ऐसे ही नंबरिंग डायल करके पैटर्न लॉक घुमा के भी चेक कर सकते हो। ऊपर वाले ऑप्शन वाले फंक्शन भी नीचे खिसका के आप लोग इसका चेक कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। मतलब मोस्टली ऐसा केस अभी करीब एक डेढ़ साल से ऐसा आया नहीं। पहले जो टच आया करते थे उनको पूरा चेक करना होता था, नहीं तो कभी कभी क्या होता था उनकी ए बी सी डी वाली प्रॉब्लम में होता था, कभी कभी किसी के फ़ोन में ए नहीं काम कर रहा, किसी में बी काम नहीं करता, किसी में एस काम नहीं करता, किसी में स्पेस काम नहीं करता, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती थी। बट अभी एक डेढ़ साल से टच जो और फोल्डर आ रहे हैं, कई सारी बढ़िया बढ़िया कंपनियां बना रही हैं जिनमें ऐसी प्रॉब्लम्स आना बंद हो गई, लेकिन हाँ उनकी डिस्प्ले में प्रॉब्लम आती है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं इसका जो स्टिकर है वो ध्यान से निकाल देता हूँ। इसका रीज़न ये है कि स्टिकर की थोड़ा सा हो जाती है मोटाई अगर, और स्टिकर साइड से अगर आप निकालेंगे नहीं तो स्टिकर दिखता भी है। जब आप कस्टमर फ़ोन को लेगा या कभी सेल करेगा, रीसेल करेगा और स्टिकर वगैरह साइड से दिखने लगता है तो जो बंदा होता है ख़रीदने वाला तुरंत समझ जाता है कि फ़ोन का फोल्डर चेंज करवाया हुआ है किसी ने, तो फ़ोन की वैल्यू भी हो जाती है कम और कस्टमर भी आपसे बोल देता है भैया आपने लोकल फोल्डर तो नहीं लगा दिया, इसमें स्टिकर दिख रहा है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है स्टिकर लगा इसका मतलब ये फोल्डर लोकल है, बट ये जो स्टिकर होता है ये शॉपकीपर्स की एक तरह से वारंटी होती है फ़ोन की। इसकी वजह से कंपनी वाले लगा देते हैं कि आप फ़ोन को फोल्डर को अच्छे तरीके से जब आप चेक कर लो तो ही आप लोग इसे लगाओ, तब तक कि इसकी गारंटी रहती है थोड़ी सी। आप लोग जैसे कि देख रहे हैं कि मैं मैकेनिक का ग्लू यूज़ करता हूँ फोल्डर को फ्रेम में चिपकाने के लिए, और इसको मैं जो डिस्प्ले होते हैं उनमें साइड में बहुत ज़रा सा ही स्पेस होता है, उसमें मैं डिस्प्ले में डायरेक्ट ग्लू लगा देता हूँ, उसके बाद मैं फ्रेम में चिपकाता हूँ फोल्डर को।
और जो स्पीकर होता है, स्पीकर में एक फ़िल्टर लगा हुआ होता है जाली का, उसे भी आप लोग ज़रूर लगा दें। उसे कई बार कई टेक्नीशियन भूल जाते हैं। इसकी वजह से ये होता है कि देखने में भी भद्दा लगता है आवाज़ और स्पीकर की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है और वो फटी फटी आवाज़ आने लगती है। तो इन छोटी छोटी बातों का हमेशा ध्यान देना चाहिए। इन छोटी बातों को जब आप लोग अच्छी करेंगे और अच्छी तरीके से केयर करके फ़ोन को रिपेयर करेंगे अपना फ़ोन समझ के, तो ही आप एक अच्छे टेक्नीशियन और गुड टेक्नीशियन बन के सामने आएंगे दुनिया के और अच्छा खासा नाम कमाएंगे और अच्छे खासे पैसे भी कमाएंगे। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं सारी चीज़ें चेक करता हूँ, फ्रेम में कोई कचड़ा वचड़ा तो नहीं है। अगर कहीं पे हमें डबल ग्लू दिख रहा, पुराना ग्लू दिख रहा है, तो उसमें ट्वीज़र की सहायता से निकालता हूँ, ब्रश से भी साफ़ करता हूँ, चिमटी से पकड़ पकड़ के निकालता हूँ, एक एक जगह पे कहीं पे भी कुछ भी दिख जाता है। तो बस इसी तरीके से आप लोगों को भी सावधानी से काम करना है। और मॉडल वाइज मैं वीडियोस आप लोगों के सामने ऐसे ही लाता रहूँगा। अगर आप लोगों को किसी फ़ोन को खोलने में कोई प्रॉब्लम होती है, कोई मॉडल में कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप लोग मेरे वीडियोस को देख के सीख सकते हो। बहुत सारे लोग मुझे बहुत सारी चीज़ों के लिए कमेंट्स करते रहते हैं, इसका वीडियो बना दिए सर, उसका वीडियो बना दिए। तो एक्चुअल में मैं आप लोगों से सर कहना चाहूँगा कि मैं दोस्तों उन्हीं चीज़ों की वीडियोस बना सकता हूँ जो फॉल्ट और जो फ़ोन मेरे पास आते हैं। मेरे पास एक्चुअल में मैंने कई बार मेंशन किया अपने चैनल पे कि मेरे पास ज़्यादा फ़ोन रिपेयरिंग वगैरह करने के लिए आते नहीं, क्योंकि मेरी शॉप कमर्शियल एरिया पे नहीं है, एक्चुअल में एक कॉलोनी में है, इसकी वजह से यहाँ पे काम वगैरह थोड़ा सा रिपेयरिंग का कम होता है। बट जितना भी होता है, जैसे भी होता है, मैं आप लोगों के लिए पूरा प्रयास और पूरी कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को पूरा सिखाऊँ और आप लोगों को अच्छे तरीके से समझाऊँ, बताऊँ और सब कुछ करूँ। तो ये हो सकता है मेरे वीडियोस दो दिन तीन दिन में एक आते हैं, पर मैं पूरा कोशिश करता हूँ लाने के लिए आप लोगों के पास वीडियोस कुछ ना कुछ नया नया सिखाने के लिए लाने की कोशिश दिन रात लगा रहता हूँ। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि मेरे पास कोई अपने फ़ोन रिपेयर करवाना, भेजना, और उनके चाहते हैं कि मैं वीडियोस बना के दुनिया के सामने दिखाऊं, या कोई एंटिक फ़ोन है, कुछ ऐसे डिफ़िकल्ट फॉल्ट है, आप लोग भेज सकते हो, मैं भी ट्राई कर सकता हूँ ठीक हो पाएगा या नहीं हो पाएगा या बन पाएगा नहीं। और मैं लोगों को बताता भी हूँ कि, और मैं आपको फ़ोन अगर रिपेयर हो जाएगा तो मैं रिटर्न उसी पार्सल को उसी एड्रेस पे वापस भिजवा दूँगा। आप लोग ट्रस्ट करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एड्रेस है। फ़ोन अगर आप लोगों को रिपेयर करवाना है, फोल्डर चेंज करवाना है या कोई ऐसा टेक्निकल इशूज़ है तो आप लोग उस एड्रेस पे भेज सकते हो। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैं फोल्डर चेक करने के बाद उसको वापस से उसी तरीके से पैक कर रहा हूँ। पैक करने का प्रोसेस सेम अपोजिट होता है खोलने का। जैसे कि आप खोलते हैं बस उसी तरह का उल्टा आप लोगों को पैक करना होता है, कोई इसमें खास कलाकारी नहीं होती, बट कलाकारी होती भी है अगर आप लोग थोड़ा सा भी ध्यान भूल जाएंगे। कई बार कुछ स्क्रूज होते हैं, वो स्क्रू उसी जगह पे लगते हैं जिस जगह से निकले हुए थे। तो मैट में जो होल बने हुए होते हैं वन टू थ्री फोर करके, इन ये होल स्क्रू रखने के लिए होते हैं जिस मैट के ऊपर अपन लोग फ़ोन रिपेयर करते हैं। तो आप लोग नंबरिंग वाइज भी रख सकते हैं, बट कुछ फ़ोन ऐसे भी होते हैं जिन फ़ोनों में सेम स्क्रू लगे होते हैं तो उनमें टेंशन नहीं होती। बट कई सारे फ़ोन ऐसे होते हैं आजकल एंड्रॉयड ज़्यादातर जिनमें स्क्रू एकदम फिर डिफरेंट डिफरेंट जगह पे लगे हुए होते हैं। तो आप लोगों देख रहे हो कि मैं बिल्कुल तरीके के साथ सब कुछ पैक कर रहा हूँ और एक एक स्क्रू वगैरह लगा रहा हूँ। कुछ चीज़ें कई कई बार जैसे कि इसमें फिंगरप्रिंट वाला सेंसर्स वगैरह जो ढक्कन में लगा हुआ है, कई बार उसके लिए स्क्रू सेव करने के लिए, उसको फिट करने के लिए कंपनी वाले एक बेस लगा देते हैं, जिसकी वजह से वो कनेक्टर निकले ना, तो उसके लिए दोबारा से भी स्क्रू खोलना पड़ जाता है कभी कभी। इसके लिए सारी चीज़ें आप लोग ध्यान से फिट कर दें कि ऐसा ना हो पता चला आप पूरा फ़ोन पैक कर दो, बाद में पता चले कि आप लोग कोई ना कोई पत्ता लगाना भूल गए, कोई कनेक्टर लगना भूल गया। तो इन चीज़ों का, छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। ये छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को बड़ा बनाती हैं और टेक्निकल बनाती हैं। यही चीज़ें आप लोगों को ज़िंदगी में अपडेट करती रहेंगी और आप लोग तरक्की करते रहोगे और आप लोगों का बिजनेस ग्रो होता रहेगा। तो अब इसका मुझे लगाना है फिंगरप्रिंट वाला सेंसर और पैक करना है। एक बार फिर से मैं अगेन चेक करूँगा इसको पैक करने के बाद भी कि सही तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। और मैंने कस्टमर से इसका फ़ोन लगा के पासवर्ड भी पूछा, जिससे मैं आप लोगों के सामने चेक करवा सकूँ कि इसका टच प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी कहीं टच वगैरह या कोई डिस्प्ले टच वगैरह महसूस हो जाते हैं, तो आप लोगों को भी पता है कि फिर काफ़ी ख़राब हो जाता है। एक फ़ोन वैसे भी मेरा वीवो का इस सिलसिले में गड़बड़ हो गया था और मुझे उसका डिस्प्ले का नुकसान सहना पड़ा था, जो कि करीब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का वो फोल्डर मैंने लिया था ओरिजिनल, और उसका होम स्क्रीन में फिंगरप्रिंट सेंसर होता था जो कि वर्क नहीं किया था। अगर किसी को वीवो वी इलेवन प्रो का फोल्डर वो चाहिए होगा तो मेरे से ले भी सकते हैं, क्योंकि कुछ भाई लोग बोल रहे थे उसका सोल्यूशन उनके पास है। तो अगर किसी भाई को वो फोल्डर मेरे से चाहिए हो तो वो लोग ले सकते हैं, कोई बात नहीं, मैं दे दूँगा। जितने में आता है उससे कम रेट में भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को वो फोल्डर दे सकता हूँ। तो आप लोग देख सकते हो मैं इस फ़ोन का लॉक खोलने के बाद में इसका मैं प्रॉपरली टच चेक कर रहा हूँ। टच चेक करने के बाद पूरा टच चेक करूँगा, पूरी स्क्रीन ध्यान से चेक करूँगा, उसके बाद मैं इसको तरीके से पैक कर दूँगा। तो जैसे कि आप सभी लोगों को मैंने मेंशन किया था कि अगर आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन में जाके मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल से जुड़िए और सहयोग कीजिए, मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video. Video को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। बाय बाय दोस्तों।